नमस्कार सिक्षार्थियों, मैं डॉक्टर सुभाश मिश्र, सिक्किम केंदरी विश्विद्याले गैंक टॉप, आपका हर्दिक स्वागत करता हूँ, आज हम सहयोगी अधिगम उपागम पर परिचर्चा करेंगे और इस विशय पर परिचर्चा करने के लिए हमारे बीच हैं डॉक्टर आशी श्रिवास्तो, विश्वभारती विश्विद्याले शान्तिने केतन, जड़ सहब, सहयोगी अधिगम उपागम भारती परिवेश में शिच्छा व्यवस्था में आज काफी प्रासंगिक महसूस किया जा रहा है, शिच्छा व्यवस्था में जो बुनियादी बदलाव हो रहे हैं, उसमें सहयोगी अधिगम उपागम का भी एक महतुपूर्ण अंश है, रूल है, आज आपके साथ मैं चाहूँगा कि हमारे शिच्छार्थियों के साथ आप अपने अनुभो साजह करें, इसका एतिहासिक परिप्रेक्ष क्या है, यह सहकारी अधिगम से किस प्रकार भिन है, इसकी मुख्य विश्विश्थाएं क्या हैं? धनेवार डॉक्टर मिश्वा, सहयोगी अधिगम उपागम पर जब हम बात करते हैं, तो हमें इसको इस तरह से समझना चाहिए कि जो हमारे चात्र केंदरित अधिगम उपागम है, चात्र केंद्रित अधिगम उपागमों में सहयोगी अधिगम उपागम और सहकारी अधिगम उपागम ये अभी हम पिछले कई दो-तिन-दस कोशिश पर चर्चा कर रहे हैं और बहुत सारे मनोवेग्यानिक, बहुत सारे सिक्षा सास्त्री इन दोनों को एक ही मानते है उनका एमाना है कि जो सहयोगी अधिगम उपागम है, वो सहकारी अधिगम उपागम ही है वो जैसे हमने, हमें अभी सहकारी अधिगम उपागम के बारे में हम जानते हैं और सहकारी अधिगम उपागम से पहले भी हम, जो हमारे उपागम है, जैसे हमने कुछ प्रकारों की बात करी थी, प्रतियोगी प्रकार, जिसमें छात्र अपने साथी को प्रतियोगी की रूप में देखता है, वैक्तिक प्रकार, जिसमें छात्र अपने साथी की उपेक्षा क करता है उसको ignore करता है और सिर्फ अपनी ही लर्निंग अपने ही अधिगम पर ध्यान रखता है और तीसरा हमने सहहकारी प्रकार देखा था जिसमें हमने सम्मुहूम में कैसे अधिगम को हम व्यवस्थित करें इस पर चर्चा की थी तो मुझे ऐसा लगता है कि सहयोगी उपागम से इसमें आपको जो similarity है समानता है वो नजर आएगी लेकिन जो differences है उन differences को भी हम आगे इस पर चर्चा करेंगे उन differences पर जाने से पहले सहयोगी अधिगम उपागम की संकल्पना क्या है इस पर हम बात कर लेते हैं अगर इसकी संकल्पना की बात करें तो जो सहयोगी अदिगं मुपागम है इसमें दो या दो से अधिक सक्षारति अलग अलग समूहों में कोई निडिश्टकार समस्या समाधान या किसी उत्पाद का निर्मार करते हैं अगर यहीं सहकर अंतर देखना हम शुरू करें तो जेसमारा सहकारी अधिगं मुपागम है उसमें एक समू है उस समू का अपना एक लक्ष है उस लक्ष के साथ साथ समू के सभी सदस्यों के अपने वयक्तिक लक्ष है और वो सारे वयक्तिक लक्ष समू के लक्षों के प्राप्ति की और एफोर्ड करते हैं यहां पर दो या दो से अधिक सक्षारतियों के ग्रुप है और जो समू है और उस समू जो है समिल करके निर्दिष्ट कार समस्या समाधान या उत्पादक ताक पर किसी उत्पाद के निर्माण पर काम करते हैं सहयोगी अधिगम उपागम इस वचार पर आधारित है कि अधिगम एक प्राक्रतिक सामाजिक प्रक्रिया है और अगर हम सहकारी अधिगम उपागम से तुलना करके देखें तो सहकारी अधिगम उपागम में जो भी चर्चा परिचर्चा है वो सिर्फ आमने सामने है जबकि सहयोगी अधिगम उपागम में ये चर्चा परिचर्चा आमने सामने भी की जा सकती है और इसे ओनलाइन भी किया जा सकता है, मैसेज बॉक्स में किया जा सकता है चैट बॉक्स में किया जा सकता है और कई संस्थानों के अलग-अलग समुहों के बीच में भी इसकी ववस्ता की जा सकती है तो इस माएने में सहिकारी अधिगम उपागम से भिन्न है आपने जब यह बात कही तो मुझे एक बात समझ में आती है कि इस सहयोगी अधिगम उपागम में साजह करने के ज़्यादा आफसर है जी बिल्कुल सही कह रहे हैं आप और दूसरी खास बात जो समझ में आती है जैसा कि आपने भी कहा कि जो पहले के जो उपागम थे वो काफी प्रतिद्वंदिता पर आधारित थे और प्रतिश्पर्धा पर आधारित थे और कहीं न कहीं हमारा जो शिख्षा का जो धेश जा रहा था वो कहीं न कहीं एचीवमेंट पर उपलब्धी पर जादा जा रहा था कि किस तरह से दोड़ करके उस प्रतिश्पर्धा के माध्यम से हम अरजित कर लें जबकि अब इस सहयोगी उपाग्म के माध्यम से छात्र अपने अन्य साथियों के साथ अनुभों को साजा करके इवाल होने की जो विक्सित होने वाली जो बात आती है वो कहीं न कहीं इसमें हमें दिखाई दे रही है जो मुझे लगता है जैसे कि मैंने भी आपसे कहा था कि भारती परिवेश में क्योंकि हम देख रहे हैं कि भारती परिवेश में शिक्षा में काफी कुछ तक बहुत लंबे समय तक एक दबाव रहा है विद्यार्थियों पर अर्जन का और उसमें विद्यार्थी सहयोगी की भाती नहीं बलकि एक बहुत ज्यानी व्यक्ति से और कम तो शायद ये जो सहयोगी अधिगम उपागम है वो एक शिक्षा जगत में एक बदलाव की बायार तो दिखाई देता है बिलकूल और आपने बहुत सही बात कहीं की जो हमारा हमारी घारती परवेश में जो सिक्षा सेख्षा से ला देंगरा रही इसमें दाता और ग्राही की बहूमिका रहे है तो यहाँ पर जो लीड़ा रहा है अगर हम सहयोगे सेक्षण अधिगम की बात करें तो यह जो समूह है हमारे जो समूह बन रहे हैं उन समूहों में यह समूह के सदस्ये एक दूसरे के श्रोतों पर तता एक दूसरे के जो कोशल है उन कोशलों का समुचित इस्तेमाल करते हैं और भी जैसे कि आपने कहा कि प्रतिश परधा रही है, हम प्रतिश परधी रहे हैं, हमने एक कहीं न कहीं नकारात्मक फ्रेम में अपने साथी को देखा है, तो उससे उपर उठ करके सहयोगी अधिगम उपागम की बात करें, तो यहाँ पर समुह के सदस्यों को एक दूसरे के जो शुरूत है, एक दूसरे के जो कौशल है, उनके समुचित इस्तेमाल करने का अवसर अपने अधिगम को परिपक को बनाने में इसका इस्तेमाल किया जाता है। क्योंकि विद्यार्थी बच्पन में उसकी साधा करने की चाहे वो खिलावना हो, चाहे वो सामान हो, तो साधा करने की उसकी प्रकृती तो रही है। व्यवस्था को ढालने का प्रयास किया था, अब ये सहयोगी अधिगम उपागम हमें शायद ये अवसर दे रहा है कि विद्यार्थी की शक्ति को समझ करके उसका बराबर से कच्छा में उपयोग किया जा है। और वह बराबर का भागीदार बन रहा है। ऐसा मुझे आपकी बात से लगए है। और अगर आप इसको देखें सहयोगी अधिगम उपागम तो इसमें जो पिछले अधिगम उपागम है। उसकी संकल्पना आपको काफी हट तक ओरलैपिंग दिखाए देगी। कुछ माइनों में ये उससे फरक और भी होता है। इसमें जो सबसे बड़ी बात मुझे नजर आती है वो ये है कि इसमें एक वर्टिकल एक छैतिजी सहभागिता है। जो सहकारी में नहीं है। सहकारी अधिगम में उर्ध्वाधर सहभागिता होती है। तो उसमें अगर आप इसको देखें कि समूह के जो सदस्य हैं समूह का लक्ष एक तैह हुआ, समूह के लक्षों के साथी साथ समूह के सभी सदस्यों के व्यक्तिक लक्ष तैह हुए और वे सारे व्यक्तिगत लक्षों को प्राप्त करने के बाद उस सारे अपनी अपनी प्रा भागिता है जिसमें एक ही इशू पर वो गुरुप काम कर रहा है ना कि व्यक्तिगत रूप से काम हो रहा है तो इसमें मुझे लगता है कि ये चात्र की जो बेहतर रूप लब्धी इसकी संभावना को और बढ़ाता है क्योंकि इसमें चैतजी सहभागिता है और इसमें कहीं अगर हम सहकारी अधिगम उपागम को देखें तो सहकारी अधिगम उपागम में वो जो समस्या है वो कहीं न कहीं वो दाता से ही आ रही है जैसे कि आड़ में दाता और ग्राही शब्द इस्ते का इस्ते माल किया तो दाता से आ रही है या अगर दाता नहीं है तो कोई भी एक दिन की समस्या है वो समूह अपनी आपसी परिचर्चा से उस समस्या की तलाश खुद करता है और फिर उसके हलकी और अग्रिसर होता है जी ये बात समझ में आती है कि कहीं न कहीं यहाँ पर मिल करके चलने की और शब की सक्तियों का एक साथ दोहन करने की या यह कहने कि उनको एक चेन के रूप में उनको एक श्रेंखला के रूप में बद्ध करने की संभावना भी दिखाई बढ़ता है और शायद इसमें विद्यार्थी अपने अंदर के छिपे हुए टैलेंट को शक्ति को पहचान करके और अन्य विद्यार्थियों के साथ अपने जो उसके विश कि जो अनावशक दबाव जो प्रतिसपर्धी दबाव बन रहा था सीखने के लिए अब वह स्वयम उसमें आविस्टित हो करके इन्वाल हो करके उसमें शामिल हो रहा है तो जो एक सबसे बड़ी समस्या शिक्षा किये थी कि विद्यार्थी शुरुवात नहीं कर रहा है व कि विद्यार्थी इसमें शायदा अपनी साहभागितार कर सकता है और साथी साथ उसका जो भय जो एक ट्रामा फियर की जो बात एक समस्या रही है हमेशा उससे भी निजात मिल सकती है बिलकुल और अगर आप इस सही होगी अधिकम उपागम को थोड़ा एतिहासिक परप्र पर डीवी की खोज उन्होंने ही शायद यह खोजा था कि जो अधिकम की सामाजीक प्रकृति उसकी खोज उन्होंने की थी तता सिक्षण में परिचर्चा तता समस्या समाधान पर उनकी वकालत तो डीवी जो प्रेयोजनवादी दर्शन के पिता मारी आते हैं वो भी आजिक पारसपरिक्ता की संकलपना भी नगर आती है, जिसमें वो प्रसपर निरभड़ता पारसपरिक्ता की चर्चा कर रहे हैं पारसपरिक्ता पर जोड़त समंझ सकते हैं और हाँ ये बात सच है कि यह हमने एसके वरतमान रूप में लाने में काफी देर कर दी हैं, लेकिन अभीब इसका सदुपयोग करें और इसका समेकित रूप से इसके अग इस्तेमाल करें, तब भी भी जो है, अच्छे पर नमों की उमीद की जा सकती है भारत जैसे देश में जहां जनसंख्या एक समस्या है, संसाधनों की अनुपलब्धता एक बड़ी समस्या है, शिच्छकों की एक समस्या है, कि उतने शिच्छक नहीं हैं, और साथ ही साथ अन्य जो एक भौगोलिक और पारिवेशिक जो समस्या हैं, उनको अगर हम देखें, तो शायद हमें लगता है कि जो सहयोगी अधिगम उपागम है, वह विद्यार्थियों को भी और साथ ही साथ, अगर इसको और आगे ले जाया जाए, केबल अधिगम के उपागम तक ही नहीं, बलकि अगर इसको कारिशैली तक भी जोड़ा जाए, तो हमें लगता है कि अधिगम के लिए अगर बात करें, तो जो अधिगम की अधिक से अधिक संभावना को भी ये पोशित करता हो, दिखाई देता है, बिल्कुल सही कह रहे हैं आप, और जब इसको एतिहासी प्रप्रेक्ष में देखने के बाद, अगर हम इसको इसके सध्धान्तिक अधार की ले करें और आफ एक नज़र डालें, तो वहां पर जैसी कि आप आप की ले ना, अगरत है।", आधार की बात ग्निर्मान की बात, याइजा की अःमान की बात कहीं न कहीं समाहित है तो इसका जो श्रे है वो भी वैगाउस्की को ही दिए जाना चाहिए और उसने इसका विकास किया और सामाजिक संरचनावाद जो उसका सैधानतिक विचार था उस विचार से इसको एक आधार मिलता है वाइगास्की का मानना था कि जो संस्कृति है, समाज है, भाशा है और अंतरक्रिया है समाज के बीच में उसकी भूमिका को अगर आप समझ लें तो मानों के अधिकम को समझने के लिए वो बहुती महत्वपूर रोल अदा करेगी, रोल प्ले करेगी इसके अलावा वाइगास्की का यह मानना था कि जो ग्यान है वो संस्कृतिक है और इसलिए वाइगास्की ने बच्चों के साथ अपने अधियन में समाजिक संस्कृतिक उपागम का प्रयोग किया और इस उपागम को संचेप में अगर आप कहें तो यह सहियोगी उपागम के रूप में इसको आप कह सकते हैं वागवगतकी ने बात पर बल देया कि बच्चा जो है उसका वचार जो है, इसकी जो भाषा है, उसकी जो तारकिक परक्रिया है, इसकी जो सामाजी कंतर क्रिया है उस सब का वाता वरण Kardashians Cum लिधान के सब्चार होता है प्रास्कृतिक परिवेश के साथ बच्चा अधिगम की और बढ़ता है। इसको थोड़ा सा अगर हम व्यवहारिक रूप से देखें, तो हम स्वयम देखते हैं कि जब बच्चा घर में, परिवेश में, समाज में रहता है, तो विद्याले जाने से पहले भी बहुत कुछ की जाता है, मा से, पिता से, पास पड़ो से, और वह जो अधिगम है, वह कहीं न कहीं सहयोगी अधिगम का एक रूप ही दिखाई देता है, जिसमें विद्यार्थी भी समाज से सीखता है, सहयोग करके सीखता है, और साथ ही साथ, जो उसकी सीखने की जो प्रकृती है, वो ऐसा नहीं है कि ग्यान को केवल ग्यान के रूप में बलकि ग्यान को समाज में जीवन के अंग के रूप में वस्वी कार करता है बिल्कुल से कह रहे हैं आप और शायद यही कारण है कि जो आपने बाते कहीं इन ही बातों से निकल करके आता है वाइगाउस्की का जोन ऑफ प्रॉक्सिमल डेवलप्मेंट जिसको समी पुरती सीमा विकास का चेतर भी कहते हैं उसमें वाइगाउस्की इसी तरह की बात कर र रहा है वो तो वाइगाउस्की भी कहता है कि किसी भी ज्यान चेतर में सिक्षार्थी का अपना एक उपलब्धी स्तर होता है और उस उपलब्धी स्तर को आप माप सकते हैं उसको माप आ जा सकता है और फिर वो कहता है कि उसी चेतर में विकास हेतू उनमें एक प्रकार की त चेत्र का गया है और शायद इसी लिए कि समीप वरती विकास का जो चेत्र है उसकी उच्छ सीमा को सिक्षक तथा अपने साथियों के साथ चर्चा पर चर्चा दोरा आसानी से प्राप्त किया जा सकता है और इसी लिए सहयोगी सिक्षण उपागम जो है वो इस बात को पर चर्चा करें तो यह जो बात है और स्वभावता है जो बाहर आने लगेगी यह जो सहयोगी अधिगम उपागम है सहयोगी अधिगम उपागम में किसी विशिस्ट विशय पर समूह में चर्चा तथा उस पर साजह समझ यह इसका पहली मुख विशेस्ता है एक तो विश समुह के सभी सदस्यों की बराबर की हिस्सेदारी होती है ना कि किसी एक चात्र को दिये हुए लक्षों और सारे लक्षों को मिला करके समुह के लक्षों को प्राप्द करने जैसी बात है दूसरी जिसकी विशेष्टा है जो आपका लाब क्या है उस लाब यहां से निकलता है और दूसरी जो इसकी विशेशता है उससे इसका लाभ भी निकलता है कि इसमे एक तो सहभागिता सीखते हैं बच्चे सहभागिता के साथ साथ इसमें एक दूसरे की सहायता सीखते हैं अगर हम थोड़ा सा पीछ जायें और यह देखिए कि हमारा सिक्छा का उधच्छ यह क्या है तो सिक्छा का उधच्छ नहीं है सर्वांगीर्ग विकास, बालक कहा सर्वांगीर्ग विकास च्छा का सर्वांगीर्ग्ड विकास की बात करते हैं तो हम उसके cognitive, effective and psychomotor domain जानी अपका ग्यानात्मक पक्ष, भावात्मक पक्ष और क्रियात्मक पक्ष को विकसित करने की बात करते हैं ये विकास एक balanced development, balanced विकास की बात करते हैं तो जब विकास की बात कर रहे हैं और दूसरी तरह में प्रतिस پढ़दा के साथ जा रहे हैं, तो कहीं न कहीं उसविकास में कधूरापन था, तो अगर सहचोगी अधिगम उपागम देखें आप, ag़ितस सहाधा सीकh कर रहे हैं और एक दूसरे की सहायता सीकh कर रहे हैं, औ इसके साथ एक प्रभावी डल कार्य टीमवर्क जिसको हम कह सकते हैं वो और संप्रेशन कोशन के साथ जब आप समाज में जाते हैं और अर्थ जगत में जाते हैं तो कहीं ना कई इसका लाभ आपको मिलता है इसका जो अगला जो बिंदू है वो बहुत ही महत्वपूर है इसमें सबसे बड़ी बात है चुकि ये समूह ही इसको निर्देशित कर रहा है समूह ही इसको अग्रेसित कर रहा है इसलिए इसमें गहन ग्यान क्योंकि समू ही है और उसको एक होच के लाना है तो गहन ग्यान और गहन ग्यान के साथ-साथ आज की रेट में जिस बात की सबस्दा कमी हो रही टॉलरेंस की तो गहन ग्यान के साथ-साथ एक समालोचनात्मक दृस्टिकोण के विकास की भी संभावना यहां होती है और उजे समालोचनात्मक दृष्टिकोर और ये गहन ग्यान है इसके साथ-साथ एक तीसरी बाद वीसे में जुड़ी हुई है वो ये है कि जब गुरुप अपने बहुत सारे विचार देता है तो उन बहुत सारे आए हुए विचारों का आत्मसात करना उसको और आत्मसात कर पहुचना और उस गहन ग्यान तक पहुचने की प्रोसेस में प्रक्रिया में एक समालोचनात्मक दृष्टिकोर का विकास होना ये इसकी बहुत बड़ी विशेस्ता है और अगली इसकी विशेस्ता के बात करें तो समूह के प्रति वयक्तिक जबाब देही सुनिश्यत करना निश्यत रूफ से यहाँ पर सहकारी अधिगम उपागम की तरह वियक्तिक लक्ष निरधारित नहीं किये गए हैं लेकिन समूह का तो लक्ष है और समूह के लक्ष को अगर प्राप्त करना है तो समूह के सभी सदस्यों को अपना अपना योगदान करना होगा और इसलिए यहाँ पर वियक्तिक जवाब देही सुनिश्यत की जाती है और अगला जो भिंदु मुझे नजर आता है वो यह कहते है कि सेक्षार्थियों को सशक्त बनाता है और सशक्त बनाने का कारण जो मुझे लगता है यहीं लगता है कि यहाँ पर पूरा नियंत्रत तो आपके और इस वजह से आप उस लक्ष के परिप्रेक्ष में ग्यान की उस गहराई तक जाते हैं जहां शायद वो दाता और ग्राही की परंपरा में संभव नहीं होता है। इसलिए स्वतंत्र अधिगम रणीतियों के विकास की संभावना यहां होती है। इसके अलावा यह समू में जो सिक्षारथी जो एक तमामन्रा मीं हो सकते हैं भुग सारे सक्षणर्टित हैं जो आपकी सक्षण अधिगन प्रक्रिया से के बाहर हों सारी रिक रूप लेकिन मांसी रूप से बाहर हूँ मुझे इसी बातर याद आता है कि जो भारती पर Frances thirty में बहु वर्गी शिक्षण एक अपने आप में चुनवती है एक वस्तिस्तिती है जिसे सिविकार करना पड़ेगा कि एक ही शिक्षक कई कक्षाओं का शिक्षण कर रहा है या दो सिक्षक मिलकर के पूरी कक्षाओं का सिक्षण कर रहे हैं तो बहु वर्गी शिक्षण में ऐसी स्थिती में बहुवर्गी शिक्षण में कई कक्षाओं को एक साथ एक या दो सिक्षण संचालित कर रहे हैं तो ऐसी स्थिती में विद्यार्थी आपस में सहयोग करके एक दूसरे का जी और जो उनमें से जो विद्यार्थी ज्यादा उनके अंदर पतिभ हैं उनको भी उसमें शामिल करके एक सहयोगी वपागम के साथ शायद बहुबर की शिक्षण में इसका और भी ज्यादा उप्योगी आ सभब करता है ना स के सकता है सéc feito बलकि हें सभी है उस समूल को समाप्त क्या सकता है क्योंकि उस तो तो एक प्रतिवागिता करनी कंच्छा चाहिए समानिक चया में है उसकी स्थिति को समूल क опre까 विशित सहयोगी जो अधिकम उपागा में सम्हू द्वारा निर्देशित होता है और इसकी एक और जो सबसे बड़ी बात मुझे नजर आती हो ये है कि एक समय पर अलग-अलग संस्थानों के समूहों के साथ भी सहयोग संभव है आज हम टेक्नालोजी के तकनीकी की यूग मे रहें तो एक साथ अलग-अलग संस्थानों के साथ एक ही विशय विशेश्च पर समूहों के साथ सहयोग संभव है और यह जो संभावना है यह आपकी उस गहरी समझ को और भी ताकत प्रदान करती है एक और इसकी जो विशेश्चा मुझे नजर आती है वो ये है कि सहयोग तो यह जो है वो अदियोगम गुणात्मक है कि गुर्णात्मक मैं इसलिए कह रहा हूं क्योंकि सिक्षार्थी के जो उपलबधी है उसका जो ऑठीश्योड थोड़ा कम है बल्कि इस चैश्य परिचर्चा हो रहीए उसका विश्लेश्ण करता है ना कि उनके उनके उनकी उ तर गंता है या यह केहले कि सामुःक उपलव्धि को प्रॉषाई करता है बहुत अच्छी करिशन रही अभी इसके साथ ऑगर इसको देखे कि सहकारी अधिगम से बिंदता देखे तो सरसरीन नगास हम यह देख सकते हैं जो सहकारी अधिगम है वहाँ पर समूह के लक्षों के साथ सत्व व्यक्तिक लक्षों पर भी बल है जबकि सहयोगी जो अधिगम है उसमें समूह के लक्षों पर ही बल है सहकारी अधिगम में अधिगम का निर्मार विक्ति द्वारा है जबकि यहां सहयोगी अधिगम में अधिगम का निर्मार साजा है उद्विकासी है और चुनोती पूर्ण है यहां बार-बार चुनोती मिल रही है आपके समुह के सदस्यों के साथ साथ इसके अलावा सहकारी अधिगम में जो प्रक्रिया है वो बहुत ही साफ है और पूरू परिभाशित है लेकिन सहयोगी अधिगम में जो प्रक्रिया है वो समुह की अनुक्रियाओं पर आधारित है और उससे वो लीड हो करके आगे चलती है इसके अलावा अगर एक और ब सहिकारी अधिगम में नेतर तो करता की भूमिका महतोपूर रही है, लेकिन सहयोगी अधिगम में समुह के साजा अनुभव जो है वो महतोपूर रहे है, यहां नेतर तो करता की जो भूमिका है वो जादा नहीं है, बलकि जो अनुभव है वो महतोपूर है, सहयोगी अधिगम में विविद्धा पूर्ण समझ को प्रोचसान देने की बात है इसके अलावा सहयोगी अधिगम में अगर आप देखें तो सक्रिय संबध तथा खोज पूर्ण वाता वरन का निर्मान कहता है जो कि सहकारी अधिगम या और किसी प्रकार के उपागम में आपको देखने को नह कर आहरे हैं थ developments समझा में drag dark में समझ बना रहे हैं तो इसमें सारी विविट था उनको को सिकार artık नहुट है दुसरी जो प्रश के सदे स्मझ के सक्वेड़ यह उस समझ बन रही है इससे अंतर वियक्तिक कि विक्यास की सम्भनार आती है और शेक्सार्थि का अधिगम में उसकी अपनी सक्री भूमिका है जो कि शायद बाकी उपागमों में आपको देखने को नहीं मिलती है और जो इसका आखरी लाब मैं कह सकता हूँ ऐसे कि व्यक्तिगत प्रतिपुष्टी के लिए अधिक उसर हैं आपर आपको परसनल फीडबेक के लिए बहुत सारी अबशर यहाँ पर उपस्तित है धन्यवाद रड़ साब बहुत अच्छी परिचार्चा रही आज आपने सहयोगी अधिगम उपागम उसकी एतिहासिक प्रिस्ट भूम सहकारी अधिगम से उसकी भेनता मुख्य विशिस्ताओं और लाभों पर परिचर्चा की आसा है हमारे शिक्षार्थी आज की परिचर्चा से लाभानवित होंगे धन्यवाद